Hello everyone, welcome to MYUPSC. MPPSC Assistant Professor की रेगुलर बेसिस पे हम प्रिपरेशन करवा रहे हैं। जनरल स्टडीज़ का जो पेपर फर्स्ट है उसकी तीन क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, तीन टेस्ट भी हो चुके हैं, आज ये चौथा क्लास है। इसमें देखिए जनरल इस, इसमें एक करंट अफेयर्स का डिस्कस कर चुके हैं। बाकी आपका जो पहला टॉपिक था historical events and the major dynasties of Madhya Pradesh, वो हम कंप्लीट डिस्कस कर चुके हैं। आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किया है तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, इस नंबर पे भी कांटेक्ट करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, मैसेज वगैरह करके, व्हाट्सअप नंबर है ये, आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। और भी कोई क्वेरी है आप पूछ सकते हैं। आज हम जो डिस्कस करेंगे contribution of Madhya Pradesh in the independence movement, जो आज़ादी का के लिए जो मूवमेंट्स हुए हैं, जो आंदोलन हुए हैं स्वाधीनता के लिए, उसमें madhya pradesh का क्या कंट्रीब्यूशन है, ये आपका टॉपिक है। दूसरा इसमें हम डिस्कस करेंगे कि मराठा रूलर्स और madhya pradesh का क्या इंडियन नेशनल मूवमेंट में एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया है madhya pradesh ने, कौन-कौन से मूवमेंट्स हुए हैं उस टाइम पे, इंडिपेंडेंस के आफ्टर क्या पोजीशन रही है, सारा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए सबसे पहले हम थोड़ा बैकग्राउंड में देखते हैं इसका, Maratha rule in Madhya Pradesh. Maratha rule Madhya Pradesh में कैसे शुरू हुआ? जब ये इसकी शुरुआत हुई 1707 में। 1707 में जब औरंगजेब मर गया, उसके बाद में जो मुगल का जो कंट्रोल था वो धीरे-धीरे कमज़ोर होता गया और जो मराठा कंट्रोल था वो स्ट्रांग होता गया madhya pradesh और सेंट्रल इंडिया में। मराठा रूलर्स में जो बाजीराव फर्स्ट थे उन्होंने डिवाइड कर दिया पूरे मराठा एम्पायर, एम्पायर को फाइव टेरिटरीज में। फाइव टेरिटरीज में जैसे इंदौर हो गया, ग्वालियर हो गया, होलकर, सिंधिया, इस तरीके से इन्होंने डिवाइड कर दिया इसको, पूरा मराठा एम्पायर को पांच टेरिटरी बना दी, इसकी पांच डिवीजन बना दिए इसके, एक एक करके, और हम इनको सबको देख लेते हैं। ये शुरुआत हुई सत्रह और अठारहवीं सेंचुरी से, जैसा बाजीराव फर्स्ट ने डिवाइड किया पांच डिफरेंट टेरिटरीज में। और वो पांच डिफरेंट टेरिटरीज कौन कौन सी थी? इंदौर, इंदौर के अलावा है जो ग्वालियर, ग्वालियर के अलावा जो देवास, अब इसमें जो देवास है इसके दो बनाए, एक सीनियर देवास और एक जूनियर देवास, और इसके अलावा बनाया इन्होंने एक धार। तो फर्स्ट, सेकंड और फोर, फाइव, ये फाइव टेरिटरीज इन्होंने यहाँ पे बना दी। तो ये आपको ध्यान रखना है। madhya pradesh में दो इंपॉर्टेंट टेरिटरीज थी, जैसे इंदौर और ग्वालियर है। इंदौर में होलकर ये राज करते थे, होलकर डायनेस्टी, और ग्वालियर में थे जो ये थे सिंधिया। इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे। अब सबसे पहले देखते हैं हम इंदौर स्टेट का। इंदौर स्टेट को होलकर स्टेट के नाम से जाना जाता था पहले। किस नाम से? होलकर स्टेट के नाम से। ये एक मराठा प्रिंसली स्टेट था ब्रिटिशर्स के राज टाइम पे। एटीन्थ मई 1724, 18 मई 1724, यहाँ पे जो निजाम था उसने एक्सेप्ट कर लिया था rights of the Maratha Peshwa Bajirao first के। यहाँ के निजाम ने जो इनके जो निजाम था उसने अधिक इनका मराठाओं का एकाधित्व या अधिकार एक्सेप्ट कर लिया था। और वो कौन थे मराठा? बाजीराव फर्स्ट का। और इन्होंने बाजीराव फर्स्ट ने यहाँ पे इंदौर में टैक्स वसूलना शुरू कर दिया था, जिसको कहते हैं चौथ। जो उस टाइम चौथ वसूली होती थी जिसको टैक्स कहा जाता था, ये शुरू किया था 18 मई 1724 को। ये डेट ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट पूछा जाता है कई बार एग्जाम में। 1733 में पेशवा ने यहाँ पे पूरा कंट्रोल ले लिया था मालवा में और इसका कमांडर बना दिया मल्हार राव होलकर को। सो 1733 में क्या हुआ है कि जो पूरा मालवा रीजन है वहाँ पे पेशवाओं का कंट्रोल हो गया और जो सूबेदार अपॉइंट कर दिया इस पूरे प्रोविंस का, सूबेदार कहें उस टाइम कहा जाता था, अभी जो गवर्नर हैं ऐसे समझे आप। तो किसको बनाया पूरे इसका, इस रीजन का? मल्हार राव होलकर को। इसके बाद में होलकर्स की डिफीट कब हुई? ये होलकर डायनेस्टी चलती रही इंदौर में, इनको डिफीट मिली जो थर्ड एंग्लो मराठा वार हुआ, तीसरा एंग्लो मराठा वार हुआ, उसमें होलकर्स को डिफीट मिली और इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया ब्रिटिशर्स के साथ। ये था सिक्स जैन, 6 जनवरी 1818 को ब्रिटिशर्स के साथ इन्होंने है जो एक एग्रीमेंट साइन किया होलकर्स ने, और ये इंदौर बन गया ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट। अब यहाँ पे ब्रिटिशर्स का राज शुरू हो गया। ये 6 जनवरी 1818 को पूछा जाता है कि होलकर्स ने कब संधि की थी।
जो पहला दीवान था होलकर का वो कौन था? अब ये शुरू हो गया कि ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट, मतलब अंग्रेज रक्षा करेंगे अभी इस पूरे रीजन की। तो पहला दीवान अंग्रेजों ने किसको बनाया था यहाँ पे? वो था तात्या जोग। तात्या जोग, ये नाम ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है who was the first Diwan of Holkar state during the British, तो ये थे तात्या जोग। और इन्होंने क्या किया कि जो पहले कैपिटल हुआ करती थी माहेश्वर, माहेश्वर इसकी कैपिटल हुआ करती थी इस पूरे रीजन की, तो उसको इन्होंने इंदौर शिफ्ट कर दिया। कब शिफ्ट किया ये इंपॉर्टेंट है, ये थर्ड नवंबर को, थर्ड नवंबर 1818 को जो इस पूरे रीजन की इंदौर स्टेट की जो कैपिटल माहेश्वर हुआ करती थी, माहेश्वर से और इंदौर शिफ्ट कर दिया। ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है वही हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। और बाद में है जो यशवंतराव होलकर, लास्ट इस डायनेस्टी के इस के कौन थे रूलर जो रहे थे, वो थे यशवंतराव होलकर थर्ड। यशवंतराव होलकर थर्ड ये थे जब 1 जनवरी 1950 को instrument of accession to the Indian Union ये साइन हुआ था, जब बहुत सारी जो राजा रजवाड़े रियासतें थी वो भारत में मर्ज हुई थी। उस टाइम पे कौन थे यहाँ के रूलर? यशवंतराव होलकर थे। ये आपको ध्यान में रखना है। और बाद में है जो ये madhya pradesh इंडिया में मर्ज हो गया था। नेक्स्ट देखते हैं ग्वालियर स्टेट। ग्वालियर भी ये एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था ब्रिटिशर्स के टाइम पे। मराठाओं ने इस स्टेट को एक अपॉर्चुनिटी की तरह लिया और जो दिल्ली में उस टाइम पे लैक ऑफ अथॉरिटी थी, दिल्ली में सेंट्रल में है जो मुगल एम्पायर का स्ट्रांग होल्ड नहीं था, लैक ऑफ सेंट्रल अथॉरिटी थी दिल्ली में, और उसका फायदा उठा के इन्हों, इन्होंने इस पे कंट्रोल लिया। ये एक्चुअली सब्सिडरी अलायंस में चल रहा था ब्रिटिशर्स के और सिंधिया डायनेस्टी के साथ। ग्वालियर स्टेट तो पूछा जाए कि कौन सा सब्सिडरी अलायंस जिसको सहायक संधि बोला जाता है, सब्सिडरी अलायंस, वो ब्रिटिशर्स के साथ किसका था? सिंधिया डायनेस्टी का, ग्वालियर में। ये एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन से इम्पोर्टेंट था और वो स्ट्रेटेजिक लोकेशन क्या थी कि यहाँ पे फोर्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, किले किले थे, तो ये सुरक्षित माना जाता था कि यहाँ पे हर कोई इजीली अटैक नहीं कर सकता, कंट्रोल नहीं कर सकता। इसकी स्थापना कब हुई? ग्वालियर स्टेट की स्थापना किसने की थी? रानोजी सिंधिया ने की थी।
रानोजी सिंधिया ने ग्वालियर स्टेट की स्थापना की थी एटीन सेंचुरी में, ये ध्यान रखना आपको। As a part of Maratha empire ही की थी इसकी स्थापना। तो उसके बाद में इन्होंने स्थापना की, इनके बाद में जो महादजी सिंधिया थे 1761 से और 94 तक ये ग्वालियर स्टेट रहा महादजी सिंधिया, महादजी सिंधिया के पास। ये सेंट्रल इंडिया की एक लीडिंग पावर थे, काफ़ी डोमिनेंट थे, ये इनका काफ़ी नाम रहा है हिस्ट्री में महादजी सिंधिया। ग्वालियर स्टेट ब्रिटिशर्स के पास कब आया? ये भी जो एंग्लो मराठा वार हुआ था, एंग्लो मराठा वार, उसके टाइम पे ही ये ग्वालियर स्टेट भी ब्रिटिशर्स के पावर में चला गया। और जब इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ 1947 में, उस टाइम पे ग्वालियर मर्ज हो गया new Indian state Madhya Pradesh में। ये ग्वालियर स्टेट की है। इसके बाद में देखते हैं होलकर डायनेस्टी। देखिए होलकर डायनेस्टी की का टाइम रहा है ये 1727 से 1947 तक, जब तक देश आज़ाद होकर ये होलकर डायनेस्टी भी यूनियन ऑफ स्टेट का पार्ट हो गई। उस टाइम लगभग 500 रियासतें थी जो भारत में मर्ज हुई थी जब देश आज़ाद हुआ था, सरदार पटेल ने करवाया था वो। इस डायनेस्टी की स्थापना किसने की थी? कौन थे इसके फाउंडर? मल्हार राव होलकर। मल्हार राव होलकर ये होलकर डायनेस्टी के फाउंडर थे। और इन्होंने कब की थी इसकी स्थापना? 1727 में। कहाँ की थी इसकी स्थापना? इंदौर में इसकी स्थापना की थी। इसमें इन्होंने क्या किया, मल्हार राव ने, इन्होंने असाइन किया पांच ग्रुप ऑफ विलेजेस में, पांच पांच विलेजेस के ग्रुप बना के, और फिर इन्होंने रूल करना शुरू किया था यहाँ पे। और जो पहला शुरुआत की थी सूबेदारी की, इन्होंने मालवा रीजन से ही की थी, और उन 1727 में की, लेकिन 1730 आते आते इनकी सुप्रीमेसी इन्होंने एस्टेब्लिश कर ली थी यहाँ पे। और इन्होंने जो बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, तीसरा जो पानीपत का युद्ध हुआ था, उसमें इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था। जो मालेराव होलकर थे, इनके बाद में बने मालेराव होलकर, और मालेराव होलकर किंग बने 1766 में, लेकिन वो एक साल ही रहे और उनके बाद उनकी अर्ली एज में डेथ हो गई। मालेराव होलकर की डेथ के बाद इस स्टेट पे किसने रूल किया? देवी अहिल्याबाई ने।
देवी अहिल्याबाई ने यहाँ पे रूल किया 1766 से और 97 तक। देखिए ये थी जो देवी अहिल्याबाई, ये इनका जब ये बेटा था मालेराव होलकर, इस, इनकी डेथ हुई, उसके बाद इन्होंने ही इसको संभाला, इस स्टेट पे रूल किया। और ये लॉर्ड शिवा की बहुत बड़ी भक्त थी, डिवोटी ऑफ लॉर्ड शिवा। इन्होंने यहाँ पे होलकर डायनेस्टी का जो ये रीजन था, स्पेशली मालवा रीजन, यहाँ पे बहुत सारे ट्रेवलर्स के रुकने के लिए शेल्टर बनवाए, इन्होंने लोगों के लिए टेम्पल बनवाए और लोगों के लिए इन्होंने कुएं वगैरह और ये काफ़ी चीज़ें की थी। तो ये ये पॉपुलर थी होलकर डायनेस्टी में। सबसे ज़्यादा किसी ने जो वेलफेयर एक्टिविटी की है, सामाजिक सेवा की है, तो वो इनका जाना जाता है देवी अहिल्याबाई। और इन्होंने जो एक और कैपिटल क्रिएट की, जो सुर, इनकी मेन कैपिटल कौन थी? होलकर डायनेस्टी की मेन कैपिटल थी रजवाड़ा। और रजवाड़ा को, को किसको बोलते थे ये? इंदौर को। तो इनकी मेन कैपिटल इंदौर थी, लेकिन देवी अहिल्याबाई ने इसकी एक और कैपिटल क्रिएट की, वो माहेश्वर, माहेश्वर की। और ये माहेश्वर कहाँ पे है? खरगोन डिस्ट्रिक्ट में, खरगोन में है ये माहेश्वर। 1797 में इन, इनकी भी डेथ हो गई। और इसके बाद में यशवंतराव होलकर थर्ड, यशवंतराव होलकर, जैसा मैंने अभी बताया, देश आज़ाद हुआ जब यही थे तो इन्होंने रूल किया और यही लास्ट रूलर थे। आपसे पूछा जाए was the last ruler of Holkar dynasty, तो होलकर वंश के आखिरी जो रूलर थे वो थे यशवंतराव होलकर थर्ड। ये लास्ट मराठा पावर थी जिसको ब्रिटिशर्स ने डिफीट किया 1818 में। और इन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन जो इंडियन यूनियन के साथ 1 जनवरी 1950 को किया और होलकर स्टेट जो जो था ये पूरा मर्ज हो गया यूनियन ऑफ स्टेट इसमें इंडिया में। सेकंड है सिंधिया डायनेस्टी। सिंधिया डायनेस्टी रहा है 1761 से 1948, जब तक ये इसमें मर्ज हो गए। सिंधिया डायनेस्टी का जैसा मैंने बताया आपको जब हम अभी ग्वालियर पढ़ रहे थे स्टेट, उस टाइम पे कि सिंधिया डायनेस्टी की स्थापना रानोजी सिंधिया ने की थी। रानोजी सिंधिया के बाद में थे महादजी सिंधिया, ये ग्रेटेस्ट सिंधिया वॉरियर थे और इन्होंने पानीपत के बैटल में भी युद्ध लड़ा था। किसके खिलाफ लड़ा था? पानीपत का युद्ध हुआ था अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ। एक और जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोकेंद्र सिंह जाट थे ग्वालियर के राजा, लोकेंद्र सिंह जाट ये ग्वालियर के थे राजा, इनको डिफीट किया था किसने? महादजी सिंधिया ने।
ये काफी इंपॉर्टेंट है। और इन, इन्होंने ही ग्वालियर किंगडम की जो फाउंडेशन है वो इन्होंने ही रखी थी, महादजी सिंधिया ने। एक और जो इन्होंने कंट्रोल रखा, जब मुगल्स कमजोर हो गए तो 1785 से और 1803 तक महादजी सिंधिया ने, जब तक ब्रिटिशर्स ने दिल्ली को कैप्चर नहीं कर लिया था तब तक महादजी सिंधिया ने जो मुगल था उस टाइम का शाह आलम सेकंड, ये महादजी सिंधिया के इशारे पे चलता था। महादजी सिंधिया के कंट्रोल में ही चल रही थी दिल्ली की गवर्नमेंट है जो, ये महादजी सिंधिया के कंट्रोल में काम करते थे। <clears throat> इतने पावरफुल थे महादजी सिंधिया। दौलत राव सिंधिया बने इनके बाद। दौलत राव सिंधिया, देखिए शुरुआत में रानोजी सिंधिया ने स्थापना की, उसके बाद महादजी सिंधिया जिन्होंने पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ। महादजी सिंधिया ने लोकेंद्र सिंह जाट को ग्वालियर के युद्ध में हराया और जो ग्वालियर का फोर्ट है वो कैप्चर किया। उसके बाद में इन्होंने ग्वालियर किंगडम की नींव रखी और जो शाह आलम सेकंड था दिल्ली में 1785 से 1803 तक ये महादजी सिंधिया के इस, एक, इस कंट्रोल में था एक तरीके से, जब तक कि 1803 के बाद में ब्रिटिशर्स का कैप्चर हो गया था दिल्ली पे धीरे धीरे जब की बात। दौलत राव सिंधिया रहे हैं 1794 टू 1827 तक। ये रूलर बने सिंधिया डायनेस्टी के। 1810 में इन्होंने ग्वालियर को कैपिटल बनाया सिंधिया डायनेस्टी की। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि ग्वालियर किंगडम की स्थापना किसने की, तो ये महादजी सिंधिया। सिंधिया डायनेस्टी की स्थापना रानोजी सिंधिया, ग्वालियर किंगडम की स्थापना महादजी सिंधिया, और जो ग्वालियर है उसको कैपिटल किसने बनाया, दौलत राव सिंधिया। ये आपको ध्यान में रखना है। और पहले कौन थी इसकी कैपिटल? ग्वालियर से पहले इनकी कैपिटल थी उज्जैन। ग्वालियर से पहले सिंधिया डायनेस्टी की कैपिटल थी उज्जैन में। और दौलत राव सिंधिया की डेथ हुई 1827 में। उसके बाद इनकी जो रानी थी क्वीन, वो थी बैजाबाई। बैजाबाई ये गद्दी पे बैठी और इन्होंने एक अडॉप्ट किया चाइल्ड जानकोजी राव। जानकोजी राव इन्होंने एक चाइल्ड अडॉप्ट किया, जानकोजी राव, ये गोद लिया इन्होंने और फिर इन्होंने ही गद्दी संभाली जानकोजी राव ने। ये रहे हैं 1827 से और 1843 तक।
इनकी डेथ के बाद, जानकोजी राव की डेथ के बाद है जो इनकी जो रानी थी ताराबाई, ताराबाई ने took over the charge of this empire और इन्होंने भी एक सन एडॉप्ट किया जिस, जिनका नाम था जेवाजी राव। जेवाजी राव ये इसके बाद में जेवाजी राव बने। तो आखिरी जो थे सिंधिया डायनेस्टी के, ये जेवाजी राव सिंधिया थे। He was the last king of Scindia empire. और फिर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ मर्ज हो गए। ये राज प्रमुख भी रहे हुए हैं, जेवाजी राव सिंधिया, जॉर्ज जेवाजी राव सिंधिया, ये क्या रहे हैं? राज प्रमुख। जब सेंट्रल इंडिया के कब बनाए थे इनको? 18 मई 1948 को सेंट्रल इंडिया के राज प्रमुख थे ये। ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए कहीं भी कंफ्यूज नहीं होना, एक बार आप समझ लीजिए, फिर ये सारा पीडीएफ वगैरह आपको प्रोवाइड करवा दिया जाता है। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं तो आप, अदरवाइज आप यहाँ से समझ के पढ़ सकते हैं कि आपको क्या पढ़ना है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्या है। <clears throat> Revolts in Madhya Pradesh before 1857, 1857 से पहले भी यहाँ पे madhya pradesh में रिवोल्ट हुए हैं। और वो रिवोल्ट कौन से थे? देखिए 1818 में हुआ था रिवोल्ट बाय भोंसले। जो भोंसले थे इन्होंने रिवोल्ट किया था। पहला रिवोल्ट अप्पाजी भोंसले थे, इन्होंने किया था, इनकी लीडरशिप में हुआ था। और ब्रिटिशर्स ने है जो इसको चलने नहीं दिया, ब्रिटिशर्स से हार गए इस रिवोल्ट में। दूसरा हुआ था 1833 में, और ये देवनाथ सिंह ने किया था। ब्रिटिशर्स जो सप्रेस कर रहे थे लोगों के राइट्स या ब्रिटिशर्स की जो डिस्क्रिशनरी काम थे उसके अगेंस्ट किया था इन्होंने कि ब्रिटिशर्स का ये सक्सेशन नहीं मानेंगे, ब्रिटिशर्स का जो राज है वो नहीं मानेंगे ये। तो 1833 में इन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ किया था देवनाथ सिंह, रिवोल्ट बाय देवनाथ सिंह। इसके बाद में क्वेंसा थे, उन्होंने 1842 में किया था क्वेंसा ने। और ये कहाँ से थे? हीरापुर स्टेट से थे, हीरापुर स्टेट से थे।
लेकिन ब्रिटिशर्स ने इनको भी सक्सीड नहीं होने दिया। इसके बाद में 1842 के बाद में फिर दिलन शाह ने किया था रिवोल्ट, और दिलन शाह दिलन शाह ने किया, और वो भी ब्रिटिशर्स ने, जो ब्रिटिशर्स का इंटरफेरेंस था, ब्रिटिशर्स की पॉलिसी थी, उनके खिलाफ किया था। और ये दिलन शाह का जो रिवोल्ट था ये सागर, दामोह, जबलपुर, इन इन सब जगह पे चला, लेकिन ये प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड नहीं था, इसलिए ब्रिटिशर्स ने इसको भी सप्रेस कर दिया। अब देखते हैं कि revolt of 1857 and Madhya Pradesh. अब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे कि अठारह सौ सत्तावन का madhya pradesh में क्या-क्या रिवोल्ट हुए हैं। फिर उसके बाद में हम देखेंगे इंडियन नेशनल मूवमेंट के टाइम पे madhya pradesh में क्या हुआ है, madhya pradesh में कौन-कौन से मूवमेंट हुए हैं, और फिर कौन से फ्री-, फ्रीडम फाइटर्स थे madhya pradesh के। तो ये पूरा आपका टॉपिक कवर हो जाएगा कि madhya pradesh का इसमें क्या रोल रहा है इंडियन नेशनल मूवमेंट में, जो आपका टॉपिक है। अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट जल्दी ही फिर आपको ये इसका जो सेकंड पार्ट है वो मिल जाएगा। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.